गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपका अपनी केमिस्ट्री की क्लास में। हम लोग पढ़ रहे हैं chapter 11 alcohol phenols and ether, और हम पढ़ रहे थे इसमें अल्कोहल्स। लास्ट वीडियो में हमने स्टार्ट कर दिया था कि अल्कोहलों का विरचन कैसे किया जाता है, और दो विधि हमने पढ़ ली थी। एक विधि हमने पढ़ी थी कि हम हेलो एल्केनों की सहायता से अल्कोहल कैसे बनाते हैं, और दूसरा हमने पढ़ा था कि एल्कीनों की सहायता से हम अल्कोहल कैसे बनाते हैं। और एल्कीन से हमने तीन विधियाँ पढ़ी थी। एक हमने पढ़ा था जल योजन, दूसरा हमने पढ़ा था हाइड्रोबोरोनन, और तीसरा हमने पढ़ा था ऑक्सीमर्क्यूरीकरण विमर्क्यूरीकरण, है ना, याद है आपको? ऑक्सीमर्क्यूरीकरण और विमर्क्यूरीकरण, ठीक है ना। ये दो विधि हमने पढ़ ली थी, ठीक है। अब इस विधि, इस वीडियो में हम दो विधियां और देखेंगे। एक तो हम देखेंगे कि ग्रीनियार अभिकर्मक की सहायता से हम अल्कोहल कैसे बना सकते हैं, और दूसरा हम देखेंगे कि वन डिग्री एमीन की सहायता से हम अल्कोहल कैसे बना सकते हैं, ठीक है ना। तो पहले हम देखते हैं ग्रीनियार अभिकर्मक, इससे देखेंगे। अब पहले तो बच्चों हमें पता होना चाहिए ग्रीनियार अभिकर्मक होता क्या है, ठीक है ना। अब ग्रीनियार अभिकर्मक को समझते हैं पहले अपन। ग्रीनियार अभिकर्मक लास्ट चैप्टर जो हमने पढ़ा था, यानी कि हेलो एल्केन्स, उसमें मैंने आपको बताया था, आपको याद होगा कि जब हम आर एक्स यानी कि हेलो एल्केन की अभिक्रिया मैग्नीशियम धातु से करवाते हैं शुष्क ईथर की उपस्थिति में, ठीक है ना, तो बनता है आर एम जी एक्स। इस आर एम जी एक्स को ही हम क्या कहते हैं, ग्रीनियार अभिकर्मक, ठीक है ना। इसको हम क्या कहते हैं, ग्रीनियार अभिकर्मक, ठीक है। अब हम इस आर एम जी एक्स की सहायता से हम वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री तीनों तरह के अल्कोहल्स बनाने की विधियां देखेंगे, ठीक है ना। तो पहले तो हम आर एम जी एक्स को जान तो गए, अब पहचान लें। पहचानने का मतलब है कि ये रिएक्शन करता कैसे है, इसका रिएक्शन करने का तरीका क्या होता है। तो देखो सीधी सी बात है, यहाँ आर का मतलब है कार्बन श्रृंखला, एम जी है धातु और एक्स यहाँ हेलाइड है। तो मैग्नीशियम धातु और हेलोजन के बीच का बंध तो होता है आयनिक, है ना, और आर और एम जी के बीच का बंध है यहाँ कैसा, सहसंयोजी। जब ये हाइड्रोकार्बनों से अभिक्रिया करेगा तो हमेशा अपने इस बंध को तोड़ेगा, और यहाँ से जब बंध टूटेगा तो मैग्नीशियम क्या है, धातु है, तो इस पर तो हमेशा आएगा प्लस, और यहाँ ये जो कार्बन श्रृंखला होगी ये कार्बन श्रृंखला हो जाएगी माइनस, ठीक है ना। पहली बात कि आर एम जी एक्स जब भी अभिक्रिया करेगा हमेशा इसी तरीके से टूटेगा, यानी कि आर पर तो आ जाएगा माइनस आवेश और ये जो एम जी एक्स बचेगा इस पर आ जाएगा प्लस आवेश, ठीक है ना। अब दूसरी बात कि ये अभिक्रिया किससे करेगा, ये अभिक्रिया दो तरह के यौगिकों से करता है केवल। दो तरह के यौगिक कौन से होते हैं, एक तो वे यौगिक होंगे जो H plus ion देने वाले हों, यानी अम्लीय प्रकृति के हों, दूसरे वे यौगिक होंगे जिनमें पाई बंध उपस्थित हो, ठीक है ना, चाहे तो डबल बॉन्ड के रूप में हो और चाहे ट्रिपल बॉन्ड के रूप में हो, केवल उन्हीं से अभिक्रिया करता है। ज़्यादातर अभिक्रियाएं इसकी वो हैं जिनमें पाई बंधयुक्त यौगिकों से होती हैं, ठीक है। पाई बंधयुक्त यौगिक का मतलब हुआ जो असंतृप्त यौगिक होंगे, ठीक है, और असंतृप्त यौगिक जो होते हैं वो हमेशा योगात्मक अभिक्रियाएं देते हैं, यानी आर एम जी एक्स जब पाई बंधयुक्त यौगिकों से अभिक्रिया करेगा तो हमेशा योगात्मक अभिक्रिया करके योगोत्पाद बनाएगा, ठीक है, और योगोत्पाद बनाकर हमें उसका हमेशा जल अपघटन करवाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये हमने देखा इसका कार्य करने का तरीका। अब देखो हम एक एक करके इससे वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री एल्कोहल्स बनाते हैं। देखो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि जब हमें आर एम जी एक्स यानी ग्रीनियार्ड अपकर्मक की सहायता से वन डिग्री एल्कोहल बनाने हैं तो अभिक्रिया करवानी पड़ेगी फॉर्मेल्डिहाइड से। पहली चीज़ ये की पॉइंट याद रखने हैं। टू डिग्री एल्कोहल की अभिक्रिया करवाएंगे तो हमें लेना पड़ेगा कोई और एल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा कोई भी एल्डिहाइड। थ्री डिग्री एल्कोहल बनाने तो हमें चाहिएगा कीटोन, या कीटोन की जगह हम कोई अम्ल व्युत्पन्न भी काम में ले सकते हैं। अम्ल व्युत्पन्न का मतलब आप जानते हैं, ठीक है, अम्ल व्युत्पन्न का मतलब होता है कि हमने कार्बोक्सिलिक अम्ल में से ओ एच को हटाकर कोई अन्य समूह लगा दिया, जैसे सी एल लगा दिया तो इसको अम्ल क्लोराइड कहते हैं, इसको एसिटिल क्लोराइड कहते हैं, एन एच टू लगा दिया तो इसको अम्ल एमाइड कहते हैं, और ओ सी टू एच फाइव या ओ आर लगा दिया तो इसको एस्टर कहते हैं। तो ऑयल क्लोराइड, एमाइड या एस्टर या कीटोन, इनसे जब ग्रीनियार्ड अपकर्मक अभिक्रिया करेगा तो थ्री डिग्री एल्कोहल देगा। अब देखो इसकी अभिक्रिया करने का तरीका क्या होगा। हम बात करते हैं, सबसे मेन बात यहाँ क्या है, एल्कोहल बनाना है तो हमें ऐसा यौगिक लेना पड़ेगा जिसमें सी डबल बॉन्ड ओ हो, ठीक है ना। यहाँ हमने दोनों जगह एच लगा दिया तो बन गया फॉर्मेल्डिहाइड, यानी कि ये, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने एक जगह पर आर और एक जगह पर एच लगा दिया तो बन गया ये, यानी कि एल्डिहाइड। और मैंने दोनों ही जगह पर आर लगा दिए तो ये बन गया कीटोन, ठीक है ना। और मैंने क्या किया, यहाँ आर लगा दिया, यहाँ पर सी एल लगा दिया तो अम्ल क्लोराइड बन गया। यहाँ पर मैंने आर लगाया, यहाँ पर एन एच टू लगा दिया तो एमाइड बन गया। और यहाँ इस सी ओ में ही मैंने यहाँ आर लगाया, यहाँ ओ आर लगा दिया तो ये बन गया एस्टर। यानी कि मुख्य बात क्या है, पहचान क्या है कि ये वाला समूह होना चाहिए, तभी ग्रीनियार्ड अभिकर्मक अभिक्रिया करेगा और एल्कोहल बनाएगा। पहली चीज क्लियर, ठीक है ना। अब देखते हैं, अब देखो यहाँ हमने लिया पहले, सबसे पहले मान लीजिए हम फॉर्मेल्डिहाइड लेते हैं, ठीक है ना। इसकी रिएक्शन हम आर एम जी एक्स यानी ग्रीनियार्ड अपकर्मक से कराएंगे और इसको हम लिखेंगे ऐसे, ठीक है ना। यहाँ जब बंध विखंडन होता है तो मैंने आपको बताया ये क्या होगा, माइनस और ये हमेशा प्लस होगा, अभी बताया था मैंने। और यहाँ पाई बंध टूटेगा तो ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता हमेशा कार्बन से ज़्यादा होती है, तो जब विद्युत ऋणता ज़्यादा होगी तो ये बंध टूटेगा तो इस पर आ जाएगा माइनस आवेश और इस पर आ जाएगा प्लस आवेश, है ना। तो अब क्या होगा, माइनस प्लस के पास जुड़ेगा और प्लस माइनस के पास जुड़ेगा, यानी ये यहाँ ऐसे जुड़ जाएगा। ये यहाँ ऐसे जुड़ेगा तो क्या बन जाएगा, ये एच सी एच, यहाँ पर तो आ गया आर और ये हो गया ओ एम जी एक्स।
तो ये बन गया अब यहाँ योग उत्पाद। इस योग उत्पाद को यह देखो याद रखने का तरीका क्या है, इसको हम कहते हैं कि ओम जी बन गए, ओम जी बन गए। ओम जी का मतलब क्या होता है, सामान्य अपन सामान्य बोलचाल की भाषा में ओम जी कहते हैं हम शिव जी भगवान को, और शिव जी भगवान को जल चढ़ाया जाता है। तो यहाँ भी देखो ओम जी को अब हम जल चढ़ाएंगे, जल चढ़ाएंगे यानी कि जल अपघटन करवाएंगे। जल अपघटन का मतलब क्या होता है, एच प्लस और ओ एच माइनस, ठीक है। अब यहाँ पर हमें ये वाला बॉन्ड ब्रेक कराना है, ये बॉन्ड टूटेगा, ये वाला जब बंध टूटेगा तो ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता हमेशा कार्बन से ज़्यादा ही हमें पहले ही पता है, तो यहाँ पर तो आएगा माइनस और यहाँ पर आएगा प्लस, तो इसका प्लस तो जुड़ जाएगा यहाँ और माइनस जुड़ जाएगा यहाँ, ठीक है ना। तो क्या बनेगा देखो, यहाँ मैं लिख देती हूँ ये एच, ये सी, ये एच और ये आर। यहाँ पर क्या आ गया, ये बंध टूटा तो ओ एच जुड़ गया, ये बन गया ओ एच। प्लस में एम जी के साथ एक एक्स तो पहले जुड़ा हुआ ही था, ये ओ था, ओ से कौन जुड़ गया, एच, ये बन गया ओ एच, ठीक है ना। यानी मुख्य उत्पाद अपना ये हो गया। अब ये कैसा एल्कोहल है, वन डिग्री है, क्यों है, क्योंकि जिस कार्बन से ओ एच जुड़ा हुआ है उस कार्बन से केवल एक ही कार्बन श्रृंखला जुड़ी हुई है, तो ये हो गया वन डिग्री एल्कोहल, ठीक है ना। वन डिग्री एल्कोहल बनाने के साथ साथ ये जो अभिक्रिया है एल्कोहल में एक कार्बन बढ़ाने में भी प्रयुक्त होती है, क्योंकि फॉर्मेल्डिहाइड से एक कार्बन और मिल गया। ग्रीनियार्ड अभिकर्मक में जितने कार्बन थे उसकी तुलना में एक कार्बन ज़्यादा हो जाता है, ठीक है ना। याद क्या रखना है कि हमेशा जो भी आर समूह होगा वो कार्बोनिल समूह के या इस कार्बन के सी से जुड़ेगा और ऋणात्मक हिस्से से एम जी एक्स जुड़ेगा, ओम जी बनेंगे और ओम जी को हमेशा जल चढ़ाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो देखते हैं हम इसके एग्जाम्पल्स। प्राथमिक alcohol R M G X की अभिक्रिया फॉर्मेल्डिहाइड यानी कि एच सी एल से करवाने पर योगोत्पाद प्राप्त जो होता है उसका जल अपघटन करवाने पर वन डिग्री एल्कोहल बनता है, ठीक है। देखो जैसे ही फॉर्मेल्डिहाइड are यहाँ जुड़ गया, एम जी एक्स यहाँ जुड़ गया, बन गए ओम जी। ओम जी पर जल चढ़ा दिया यानी कि जल अपघटन करवाया, बंध यहाँ से टूटेगा, यहाँ आएगा माइनस प्लस और यहाँ पर आएगा माइनस, ठीक है। ये प्लस माइनस जुड़ गए तो ये बन गया वन डिग्री अल्कोहल और ये बन गया एम जी एक्स, निकल गया उसको तो छोड़ो, वन डिग्री अल्कोहल बनता। एग्जाम्पल से देखते हैं। देखो हमने यहाँ आर की जगह सी एस थ्री लगा दिया, आर की जगह सी एस थ्री लगा दिया तो इसको कहते हैं मैथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड, एक्स की जगह ब्रोमाइड ले लिया है, ये यहाँ जुड़ेगा और ये यहाँ जुड़ेगा, ठीक है, जुड़ गया एच एच ऐसे की ऐसे ही, यहाँ सी एस थ्री आ गया, ये हो गया O M G B R, Om G बन गए, ओम जी को अब जल चढ़ाएंगे, ये बंद यहाँ से टूटेगा तो इस जगह पर जुड़ जाएगा ओ एच, है ना, और M G B R O H अलग निकल जाएगा। ये क्या बन गया, C S three C H two O H, या ये बन गया, ये क्या बन गया, इसको कहते हैं हम एथेनॉल, ठीक है ना। ये क्या एक कार्बन की श्रृंखला थी, मैथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड था और उससे क्या बन गया, एथेनॉल बन गया, यानी दो कार्बन की श्रृंखला बन गई। समझ में आ गया वन डिग्री अल्कोहल की क्रिया।
अब देखते हैं two degree alcohol. Two degree alcohol के लिए मैंने क्या बताया था आपको कि टू डिग्री अल्कोहल की रिएक्शन हमें करवानी पड़ती है आर सी एच ओ से, यानी जो दोनों एच थे उन दोनों एच की जगह एक आर आ जाएगा, है ना। तो देखो हमने क्या किया, आर एम जी एक्स की अभिक्रिया किसी एल्डिहाइड से करवाने पर प्राप्त योग उत्पाद का जल अपघटन करवाने पर द्वितीयक अल्कोहल बनते हैं, ठीक है ना। देखो यहाँ हमने आर लगा दिया, ये एच ही है तो एक एल्डिहाइड बन गया। आर एम जी एक्स से जोड़ रहे हैं, तरीका सेम टू सेम वही रहेगा, यहाँ कुछ भी जुड़े इसे इसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ रहा। आर यहाँ जुड़ गया, एम जी एक्स यहाँ जुड़ गया, तो ये देखिए क्या हुआ, आर और एच पहले से जुड़े हुए थे, ये वाला आर इस सी से जुड़ा तो आर डैश यहाँ गया और ये ओम जी बन गए। ओम जी बन गए तो भाई जल तो चढ़ाना ही पड़ेगा, जल चढ़ा दिया तो ये बंध टूटेगा, ये बंध टूटेगा तो ये प्लस होगा, ये माइनस होगा, तो जल का ओ एच यहाँ जुड़ जाएगा और एच यहाँ जुड़ जाएगा। तो देखिए आर सी आर ऐसे के ऐसे ही है, यहाँ ओ एच आ गया। अब जिस कार्बन से ओ एच जुड़ा हुआ है उसे दो कार्बन श्रृंखलाएं जुड़ गई, तो ये बन गया टू डिग्री अल्कोहल, ठीक है। एग्जाम्पल से देखते हैं, देखो हमने यहाँ आर की जगह सी एस थ्री ले लिया है, यहाँ भी आर की जगह सी एस थ्री लिया, आप कुछ भी ले सकते हो अपनी मर्जी से, है ना। तो यहाँ पर इस सी एस थ्री को यहाँ जुड़ना पड़ेगा और एम जी को यहाँ जुड़ना पड़ेगा, ठीक है ना। देखिए जुड़ गए, सी एस थ्री यहाँ था, यहाँ भी सी एस थ्री जुड़ गया और ये O M G B R हो गया, ओम जी बन गए भाई, ओम जी बन गए तो जल चढ़ा दो, जल चढ़ेगा तो यहाँ से टूटेगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, तो प्लस पर तो ओ एच जुड़ गया और माइनस पर ओ एच चला गया, तो ये बन गया टू प्रोपेनॉल, यानी कि देखिए टू डिग्री अल्कोहल बन गया। समझ में आ गई ना चीज़ क्लियर। यहाँ पर हम जितने भी चाहें कार्बन श्रृंखला बढ़ा सकते हैं, यहाँ कम से कम दो कार्बन तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। यहाँ हमने एक कार्बन की श्रृंखला ली थी, तीन कार्बन बन गए। यहाँ हम अगर चार कार्बन की श्रृंखला लेते और यही वाला यौगिक लेते तो छः कार्बन बन सकते थे, ठीक है ना। या यहाँ दो कार्बन लेते, यहाँ चार कार्बन लेते तो भी छः कार्बन बन सकते थे, ठीक है। यानी कि श्रृंखला में हमें कितने कार्बन बढ़ाने हैं ये इन पर डिपेंड करता है, तो हम जितने चाहें कार्बन की श्रृंखला बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना। अब देखते हैं थ्री डिग्री एल्कोहल, ठीक है, यानी तृतीयक एल्कोहल। ये इसके लिए मैंने आपको क्या बताया था कि आर एम जी की अभिक्रिया किसी कीटोन से या किसी अम्ल व्युत्पन्न से, जैसे अम्ल क्लोराइड, अम्ल एमाइड या एस्टर से करवाने पर थ्री डिग्री एल्कोहल बनते हैं, ठीक है ना। अब देखो कीटोन कैसे बना कि जो कार्बोनिल समूह था उसमें दोनों जगह आर जोड़ दिया हमने, कीटोन बन गया। यहाँ इसकी आर एम जी एक्स से अभिक्रिया हुई, रिएक्शन का पैटर्न सेम रहेगा, आर तो जुड़ जाएगा इस सी से और एम जी जुड़ जाएगा इस ओ से, जुड़ गए भाई। सी से दो आर तो ऑलरेडी जुड़े हुए थे, एक आर और जुड़ गए और ओम जी बन गए। ओम जी बन गए तो भैया जल चढ़ा दो, जल चढ़ाएंगे तो भैया यहाँ से बंध तोड़ना ही पड़ेगा, तोड़ेंगे तो ये हमेशा प्लस बनेगा, ये हमेशा माइनस बनेगा, तो जल का ओ एच तो यहाँ जुड़ जाएगा, ये जुड़ गया भैया, और M G O, M G B R O के साथ एच जुड़ जाएगा, वो निकल गया। अब यहाँ जिस कार्बन से ओ एच जुड़ा है उस पर तीन कार्बन श्रृंखलाएं जुड़ रही हैं, तो ये थ्री डिग्री अल्कोहल हो गया।
एग्जाम्पल देखते हैं इसका। देखिए C S three C S three सारे हमने सी एस थ्री के एग्जाम्पल ले लिए हैं, ठीक है। तो सी एस थ्री ही यहाँ जोड़ दिया, तो देखो इस कार्बन से तीन सी एस थ्री जुड़ गए, ये सी एस थ्री यहाँ के जुड़ गया और एम जी यहाँ के जुड़ गया, ओम जी बन गए भैया। इनको जल चढ़ा दिया, ये बंद यहाँ से टूट गया तो इस सी पर ओ एच आ गया, देव बन गया। यहाँ इस कार्बन से एक सी, एक सी और एक तीन कार्बन श्रृंखला जुड़ गई तो थ्री डिग्री अल्कोहल बन गया, ठीक है ना। हम और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। देखो जैसे मान लीजिए मैंने सी डबल बॉन्ड ओ किया, यहाँ पर ले लिया सी एस थ्री, यहाँ पर ले लिया सी टू एच फाइव और यहाँ पर मैंने ले लिया C two H five M G C L, ठीक है ना। इसको यहाँ जोड़ना पड़ेगा और ये यहाँ जुड़ जाएगा तो होगा क्या, ये सी एस थ्री, ये सी यहाँ पर हो गया, ये सी टू एच फाइव और यहाँ पर भी जुड़ गया सी टू एच फाइव और यहाँ हो गए O M G C L, बन गए भाई ओम जी। अब यहाँ पर हम इनको जल चढ़ा देते हैं, यानी कि इनका जल अपघटन करवा देते हैं, तो बॉन्ड यहाँ से टूटेगा तो इस सी पर क्या जुड़ जाएगा, ओ एच, ठीक है ना। तो बनेगा क्या, सी एस थ्री सी, यहाँ ये सी टू एच फाइव है, यहाँ पर भी ये सी टू एच फाइव है और यहाँ पर जुड़ गया ओ एच, प्लस में एम जी, यहाँ सी एल और यहाँ पर ओ एच। तो ये बन क्या गया, देखो दो कार्बन ये, दो कार्बन ये और एक कार्बन, यानी तीन कार्बन श्रृंखलाएं हैं तो थ्री डिग्री अल्कोहल हो गया। मुख्य कार्बन श्रृंखला हो जाएगी ऐसे, दो कार्बन इधर, दो कार्बन इधर, एक कार्बन इधर, पांच कार्बन हो गए। पांच में से तीसरे कार्बन पर मिथाइल जुड़ा हुआ है तो इसका नाम होगा थ्री मैथिल थ्री पेंटेनॉल, ठीक है, लेकिन बनेगा थ्री डिग्री अल्कोहल ही। तो देखो यहाँ दो कार्बन की श्रृंखला थी, हमने तीन कार्बन, दो कार्बन की श्रृंखला में चार कार्बन जोड़ दी, कुल छः कार्बन होगा। यहाँ देखो कुल छः कार्बन हो रहे हैं, दो दो चार पाँच और एक छः, यानी हम जितने चाहें उतने कार्बन यहाँ ऐड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तरीके थे अपने ग्रीनियार अपकर्मक से हमने वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री अल्कोहल बनाए, वो भी कार्बोनिल यौगिकों की सहायता से। कार्बोनिल यौगिकों का मतलब होता है एल्डिहाइड या कीटोन। जब हमने फॉर्मेल्डिहाइड लिया था तो वन डिग्री अल्कोहल बन गए थे, अदर एल्डिहाइड लिया था तो टू डिग्री अल्कोहल बन गए थे और कीटोन्स लिए थे थ्री डिग्री अल्कोहल बन गए थे। अभी और तरीके हैं अपने पास कि अगर हम अम्ल व्युत्पन्नों से ग्रीनियार अपकर्मक की अभिक्रिया करवाएं तो भी हमें थ्री डिग्री अल्कोहल ही प्राप्त होंगे। रिएक्शन करने का तरीका सेम टू सेम होगा। जैसे देखो हम लेते हैं अम्ल क्लोराइड। अम्ल क्लोराइड का मतलब क्या था कि हमने सी डबल बॉन्ड से सी एल जोड़ दिया, इसको मैं ऊपर रख रही हूँ ताकि हमें जोड़ने में थोड़ा ईजी रहे, ठीक है ना। यहाँ क्या होगा, यहाँ पर दो आर एम जी एक्स एक साथ आएंगे क्योंकि ये सी एल को भी बाहर निकालना है हमें और ये पाई बॉन्ड तो तोड़ना ही है, ठीक है ना। तो ये पाई बॉन्ड जब टूटेगा तो आर तो आ गया यहाँ और एम जी आ गया यहाँ, तो देखो आर डैश जुड़ गया यहाँ और ओ एम जी एक्स जुड़ गया यहाँ, ठीक है। अब ये वाला बॉन्ड भी टूटेगा, ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो काम तो वही होना है, यहाँ पर प्लस आना है और यहाँ पर माइनस आना है, तो ये माइनस इस प्लस के साथ M G X C L के रूप में बाहर चला गया और ये आर डैश यहाँ जुड़ गया, ठीक है ना। तो इस कार्बन पर देखो एक साथ दो कार्बन श्रृंखलाएं जुड़ गई, एक ये और एक ये।
ठीक है, ओम जी बन गए, और ओम जी बन गए तो बात वही, जल तो चढ़ाना ही पड़ेगा, जल चढ़ा दिया, बॉन्ड टूट गया तो यहाँ पर ओ एच जुड़ गया, तो देखिए थ्री डिग्री अल्कोहल बन गया। देखो जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम एसिटिल क्लोराइड, जब हमने इस आर की जगह पर सी एस थ्री लिख दिया तो इसको हम एसिटिल क्लोराइड कहते हैं। एसिटिल क्लोराइड पर दो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट एक साथ लिख दिए मैंने, यहाँ मैंने बता दिया कैसे होते हैं, ठीक है ना। ये बॉन्ड यहाँ से टूटेगा और एक इसका पाई बॉन्ड टूटेगा, तो एक तो एम जी सी एल और इसके साथ ये C L M G C L two निकल गया, ठीक है ना, और एक एम जी सी एल यहाँ जुड़ गया, दो थे ना, ये जुड़ गया, बाकी दो सी एस थ्री बचे, दोनों के दोनों ही इस कार्बन से जुड़ गए, बन गए ओम जी। ओम जी को जल चढ़ा दिया, यहाँ ओ एच आ गया, तो देखिए बन गया three degree alcohol, C S three C S three C S three one two three two methyl two propanol, ठीक है ना। दूसरा देखते हैं अम्ल व्युत्पन्न अम्ल एमाइड। अम्ल एमाइड क्या होते हैं, जब हमने सी एल की जगह पर एन एच टू लगा दिया तो इनको हम अम्ल एमाइड कहते हैं। तरीका सेम टू सेम वही काम करेगा कि वही दो आर एम जी एक्स लेने पड़ेंगे, एक एम जी एक्स तो यहाँ जुड़ जाएगा, ठीक है, और एक एम जी एक्स इस एन एच टू को बाहर ले जाएगा। दो एम जी एक्स काम आ गए तो दो आर बचे, दोनों के दोनों आर इस सी से जुड़ गए, तो देखो दोनों आर हमने इस सी से जोड़ दिए, M G X N H two बाहर चला गया और ये ओम जी बन गए। जल चढ़ा दिया, बॉन्ड टूट गया, तरीका सेम। जल चढ़ाने के बाद तो एक ही काम होना है, यहाँ से बॉन्ड टूटना है और उसकी जगह पर ओ एच लगना है, ये लगा दिया, बन गया थ्री डिग्री अल्कोहल। देखो एग्जाम्पल लेते हैं हम, हमने आर की जगह वही सी एस थ्री लगाया, इसको एसिटेमाइड कहते हैं। दो C S three M G B R ले लिए, एक एम जी बी आर इस एन एच टू के साथ गया, M G B R N H two minus कर दिया हमने, एक एम जी बी आर यहाँ जुड़ गया, ठीक है ना, ये ओ एम जी बी आर है, ठीक है ना। अब दो सी एस थ्री हुए, दोनों के दोनों सी एस थ्री यहाँ जुड़ गए, एक इस एन एच टू की जगह जुड़ गया, एक यहाँ जुड़ गया, जुड़ गए भाई, बन गए ओम जी, चढ़ा दिया जल, सी के पास ओ एच जुड़ गया, बन गया three degree alcohol, two methyl two propanol, ठीक है ना। और एक एग्जाम्पल देखते हैं, देखिए एस्टर से रिएक्शन करवाते हैं तो क्या होगा। एस्टर का मतलब क्या हुआ, इस सी डबल बॉन्ड ओ से यहाँ तो आर ही जुड़ा है, यहाँ पर ओ आर जुड़ा हो, फिर सिस्टम वही चलेगा, जहाँ अम्ल व्युत्पन्न आएंगे, दो आर एम जी एक्स के अणु एक साथ काम में आएंगे, एक एम जी एक्स यहाँ जुड़ जाएगा, एक एम जी एक्स इस ओ आर को बाहर ले जाएगा, ले गया, ठीक है। दो आर बच गए, दोनों के दोनों आर यहाँ जुड़ गए, ये जुड़ गए, ओम जी बन गए, ठीक है ना। यहाँ से जुड़ने से ओम जी बन गए, ओम जी बन गए तो जल चढ़ा दिया, जल चढ़ा दिया तो ये वाला बंद टूट गया, ये वाला बंद टूटा तो यहाँ पर ओ एच आ गया, ठीक है, बन गया थ्री डिग्री अल्कोहल। जैसे देखो एथिल एसीटेट लिया हमने, एथिल एसीटेट में इसको एथिल ग्रुप से सब्सटीट्यूट कर दिया और ये सी एस थ्री से ही रहता है, ठीक है ना। इसमें काम वही होना है, दो M G C S three M G B R लिए, मेथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड, एक एम जी बी आर तो ओ से जुड़ गया, ओ एम जी बी आर बना लिया, एक एम जी बी आर इस ओ सी टू एच फाइव को बाहर ले गया, निकल गया ये, दो सी एस थ्री बचे, दोनों के दोनों इस सी से जुड़ गए, जुड़ गए भाई, ओम जी बन गए, जल अपघटन करवा दिया तो यहाँ ओ एच जुड़ गया, तो C S three C S three C S three तीन श्रृंखलाएं जुड़ गई, थ्री डिग्री अल्कोहल हो गया, नाम हो गया टू मैथिल टू प्रोपेनॉल।
ठीक है ना। तो इस तरीके से हम या तो कीटोनों से या तीनों में से किसी भी अम्ल व्युत्पन्न की सहायता से थ्री डिग्री एल्कोहल बना सकते हैं, ठीक है ना। समझ में आ गई? ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जुड़ता कैसे है, ये रिएक्शन, ये समझ में आ जाना चाहिए हमें कॉन्सेप्ट। जोड़ने का तरीका सब जगह एक ही है, ठीक है ना। वही आर को सी पे जुड़ना है, एम जी एक्स को ओ पे जुड़ना है, ओम जी बनने हैं, ओम जी बनने हैं तो जल चढ़ाना है, जल चढ़ाएंगे तो ओम जी हट जाएंगे और उसी जगह ओ एच आ जाएगा, बस, ठीक है ना, एल्कोहल बन जाएंगे। समझ में आ गई ना चीज़, ठीक है। एक और एग्जांपल देखते हैं हम, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से ही हम जब वन डिग्री या टू डिग्री या थ्री डिग्री अल्कोहल बनाना चाहते हैं तो एक तरीका और है, वो है ऑक्सीरेन के साथ, ठीक है ना। अभी ऑक्सीरेन क्या होता है? ऑक्सीरेन हम इथाइलिन एपॉक्साइड को भी कहते हैं, यानी कि तीन चक, तीन सदस्यीय विषम चक्रीय श्रृंखला जिसमें एक ऑक्सीजन होती है, ठीक है ना, C H two, C H two O, इसको हम ऑक्सीरेन कहते हैं या इसी को एथिलीन इपॉक्साइड भी कहते हैं, एक ही बात है, ठीक है ना, एथिलीन इपॉक्साइड। और यहाँ पर इन कार हाइड्रोजनों की जगह हम कार्बन श्रृंखलाएं भी सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, यानी आज एच हटाकर आर लगा दें। काम करने का या आर एम जी एक्स को हम जोड़ेंगे तो आर एम जी एक्स का जोड़ने का तरीका एक ही होता है, ये तो यहाँ से टूटेगा तो ये तो हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा प्लस, ठीक है, ये तो फिक्स है। अब यहाँ पर हम यहाँ मान लीजिए यहाँ से बंध तोड़ते हैं, यहाँ से बंध को तोड़ेंगे तो ओ तो हो जाएगा माइनस क्योंकि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता ज़्यादा होती है, और ये कार्बन हो जाएगा प्लस, तो माइनस को प्लस पर आकर जुड़ना है और प्लस को माइनस पर आकर जुड़ना है। तो देखिए यहाँ फिर उसे बन गए ओम जी, ये बंध यहाँ से टूटा तो सी एच टू और ओ तो अलग हो गए, बीच में से बंध खत्म, ठीक है, और इस सी एच टू पर आर जुड़ गया, बन गए ओम जी। ओम जी को फिर वही बात, जल चढ़ाना है, जल चढ़ाना है तो ये ओम जी तो हट जाएंगे और उनकी जगह पर ओ एच आ जाएगा, बन गया एल्कोहल। अगर यहाँ पर कोई और श्रृंखला पहले से ही जुड़ी हो, ठीक है ना, इसी ऑक्सीजन से हम टू डिग्री भी बना सकते हैं, थ्री डिग्री भी बना सकते हैं, ठीक है ना। वो डिपेंड करेगा कि यहाँ इस वाले कार्बन पर एक कार्बन श्रृंखला और जुड़ी है या दो कार्बन श्रृंखलाएं और जुड़ी हैं। यहाँ कोई भी कार्बन श्रृंखला नहीं थी तो वन डिग्री हो गया। यहाँ से मैं एक एच को हटाकर यहाँ आर लगा दूँ, ठीक है ना, क्या बात कह रही हूँ मैं कि यहाँ पर ये सी, ठीक है ना, ये सी एच टू है और ये ऐसे है, यहाँ पर एक तो एच ही रहने दूँ, एक आर रहने दूँ, तो ये ओम जी यहाँ बनेंगे, ओम जी यहाँ बनेंगे तो यहाँ पर ओ एच बन जाएगा, तो यानी कि टू डिग्री अल्कोहल हो जाएगा। और दोनों ही पर मैं आर लगा दूंगी ऐसे तो थ्री डिग्री अल्कोहल बन जाएगा। यानी ऑक्सीरेन या एथिलीन एपॉक्साइड की सहायता से हम वन डिग्री अल्कोहल भी बना सकते हैं, टू डिग्री भी बना सकते हैं, थ्री डिग्री भी बना सकते हैं। शर्त यह है कि यहाँ पर ये आर ग्रुप इस पर जुड़े हुए हैं या नहीं है, ठीक है ना। समझ में आ गई चीज़। जैसे देखो एथिलीन एपॉक्साइड लिया है हमने, C H two C H two O H, इसी को मैंने दूसरा क्या नाम बताया, इसी को हम ऑक्सीरेन भी कहते हैं, ठीक है ना। एक ही बात है, कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ऑक्सीरेन की अभिक्रिया हमने C S three M G B R से करा दी, ठीक है, मेथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड, ये ऐसे ही जुड़ेगा, इसको यहाँ से टूटना पड़ेगा और इसको यहाँ से टूटना पड़ेगा, तो सी एस थ्री यहाँ जुड़ गया और एम जी यहाँ जुड़ गया, एम जी बी आर।
ठीक है ना। तो देखो सी एच टू से तो ओ एम जी और ओ एम जी बन गए, ये सी एच टू से ये वाला सी एच से जुड़ गया, ओ एम जी बन गए। तो जल अपघटन करवाना है, जल अपघटन करवाना है तो जहाँ ओ एम जी जुड़े हुए हैं वो हटकर वहाँ पर ओ एच जोड़ देंगे। तो देखिए क्या बन गया, प्रोपेनॉल। ठीक है, यानी कि कौन सा एल्कोहल है, वन डिग्री एल्कोहल बन गया। अगली विधि हम इस वीडियो की देखते हैं वन डिग्री एमीन के साथ। वन डिग्री एमीन यानी कि प्राथमिक एमीन, इनकी विशेषता है कि जब इनकी अभिक्रिया हम एच एन ओ टू यानी कि नाइट्रस अम्ल, नाइट्रस अम्ल का फॉर्मूला क्या होता है एच एन ओ टू से करवाते हैं तो हमेशा वन डिग्री एल्कोहल बनते हैं। ठीक है, बस एक बात यहाँ ध्यान रखनी है कि इस विधि से हम मेथेनॉल को नहीं बना सकते। ठीक है ना, एक कार्बन वाला एल्कोहल नहीं बनेगा, बाकी किसी भी श्रृंखला को बना सकते हैं। और शर्त भी क्या है, केवल वन डिग्री एल्कोहल बनेंगे, टू डिग्री और थ्री डिग्री नहीं बनेंगे। ठीक है, अब कैसे होगी रिएक्शन देखो, आ वन डिग्री एमीन को हम लिखते हैं आर एन एच टू से। ठीक है ना, क्या लिखते हैं, आर एन एच टू. ठीक है, और एच एन ओ टू के, के, का, का क्या नेचर होता है, देखो इसको भी समझ लेते हैं अपन। H N O two, H N O two की जो स्ट्रक्चर होती है वो होती है कि एन से एक तरफ तो होता है डबल बॉन्डेड ओ और एक तरफ होता है ओ एच। ठीक है ना, इसको हम कहते हैं नाइट्रस अम्ल। और इसकी क्या विशेषता है कि नाइट्रस अम्ल ये कोशिश करता है कि जिससे भी अभिक्रिया करे उसके साथ में जुड़कर एक पानी का अणु निकाल दे, माइनस करे। पानी का अणु निकालने के लिए ये अपना ओ भी दे सकता है और अपना ओ एच भी दे सकता है, एक ही चीज़ देगा दोनों में से। अगर जिस रिएक्टेंट से ये अभिक्रिया कर रहा है उसके पास दो हाइड्रोजन हैं तो ये अपना ऑक्सीजन दे देगा, क्योंकि दो हाइड्रोजन तो दूसरे से मिल जाएंगे, अपना ऑक्सीजन दे देगा तो एच टू निकल जाएगा। अगर जिससे अभिक्रिया करने वाला है उसके पास केवल एक ही हाइड्रोजन है देने के लिए तो ये अपना ओ एच दे देगा, ओ एच के साथ एक हाइड्रोजन मिल गया तो एच और ओ एच मिलकर एच टू निकल गया। ठीक है, यानी कि डिपेंड करता है कि अब जो अभिकारक है वो कितने हाइड्रोजन दे, दे सकता है, लेकिन निकालेगा ये जल, ये इसका तरीका है। ठीक है ना, तो देखो वन डिग्री एमीन को हम क्या कहते हैं, आर एन एच टू, यानी मैं इसको लिख दूं आर एन के पास दो हाइड्रोजन है। अब देखो एन के पास यहाँ दो हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है, इसको निकालना तो पानी है, तो ये क्या करेगा, इसकी ऑक्सीजन को साथ में ले लेगा, क्या निकल गया, एच टू निकल गया। ठीक है ना, अब ये दोनों नाइट्रोजन क्या करेंगी, आपस में निकल जाएंगी, एन टू निकल गई। अब बचा क्या, यहाँ तो आर बचा और यहाँ पर ओ एच बचा, तो दोनों जुड़ जाएंगे, आर ओ एच बन जाएगा, यानी कि वन डिग्री अल्कोहल बन जाएगा। समझ में आ गई ना चीज़। ठीक है, तो देखो इसको देखते हैं हम, प्राथमिक एमीन की अभिक्रिया नाइट्रस अम्ल से करवाने पर वन डिग्री अल्कोहल बनते हैं। ठीक है, हमने देखो रिएक्शन को लिखा है आर पर N H two, one degree amine है, यानी आर से एक एन और दो हाइड्रोजन जुड़ी हैं। और एच एन ओ टू को हमने कैसे लिख लिया, एन एक तरफ डबल बॉन्ड ओ और एक तरफ ओ एच, ये बॉन्ड ऐसे टूटेंगे, एच एच और ओ मिलकर एच टू निकाल दिया।
ये एन और ये एन मिलकर एन टू निकाल दी, और यहाँ क्या बचा फिर आर और ओ एच, तो ये आर ओ एच यानी कि वन डिग्री एल्कोहल बन गया। फिर याद रखना है कि इस विधि से हम मेथेनॉल नहीं बना सकते, ठीक है ना। उदाहरण लेते हैं कि हमने आर की जगह लिख दिया एथिल, यानी कि C H three C H two और ये एन एच टू है, ये एच एन ओ टू से रिएक्शन की अभिक्रिया करने का वही तरीका, एच एच और ओ मिलकर तो एच टू निकाल दिया, दोनों नाइट्रोजन मिलकर एन टू निकाल दी, क्या बन गया C H three C H two और ओ एच, ठीक है, एथेनॉल बन गया। ठीक है, तो इस तरह से इस वीडियो में हमने दो विधियां देखी कि हम ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की सहायता से और वन डिग्री एमीन की सहायता से अल्कोहल कैसे बना सकते हैं। ठीक है, आगे की विधियों को देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.